हमारे इस चैनल Ganga Cassette को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें व घंटी के निशान का बटन दबाएं ताकि सभी नए वीडियो आप तक तुरंत पहुंचे बिल्कुल मुफ्त।
देखा है आप लोगों ने कैसे चूतिया बनाया मैंने महाराज को, और मेरे लिए चंपा महल भी तैयार हो रहा है और बाकी इस महल को भी मुझे प्राप्त करना है, क्योंकि जड़ तो यही महल है। चलती हूँ, अब आराम करती हूँ, क्योंकि अब मुझे काम वाम नहीं करना है। कोई मैं काम करने वाली नजर आ रही हूँ? मैं तो एक भेसिया हूँ, मुझे दौलत चाहिए और ये हवेली चाहिए। चलती हूँ, इंतजार करती हूँ।
वाह, देखा तुम लोगों ने, इसे मैं नौकरानी रखी, लेकिन ये तो जैसे महारानी बैठी है। काम पूरा घर का पड़ा है, ना झाड़ू लगा और ना पोछा, बर्तन वैसे ही जूठे पड़े हैं।
महारानी जी देखिए इसको, जहां आप बैठती थी ये वहीं बैठी है, कौन इससे आराम कर रही है? बड़ी है।
हाँ डेढ़ीबान,
या बैला के का बुढ़ी हुआ।
देख रही हूँ डेढ़ीबान। ठीक है, मैं इसे आवाज देती हूँ।
हाँ आवाज दीजिए और पूछिए इससे कि इसकी हस्ती क्या हो गई।
चंपा, चंपा,
नींद लग रही है महाराज, सोने दीजिए।
चंपा,
सोने दीजिए।
अरे क्यों रे चंपा तुझे शर्म आई नहीं, क्यों रे चंपा, क्यों रे चंपा तुझे शर्म आई नहीं, इस कदर से बेहाई से बैठते हुए, काम सारा है घर का और अभी सब पड़ा, शर्म आई नहीं, शर्म आई।
शर्म नहीं आती, वहां बैठ गई।
के पास खबरदार और कमला जुबान रोक ले, पास खबरदार कमला।
सुना है आपने ये क्या बोल रही है?
और जुबान रोक ले, वरना अंजाम इसका बुरा होएगा। और तूने मुझको उठाया और कुर्सी से जो इसका अंजाम तूने बुरा पाएगी। क्या समझ रखी है मुझे? और मैं नौकरानी हूँ जो तेरा काम करूंगी।
हरामजादी,
मैं आपकी कोई नौकरानी नहीं हूँ जो तू मुझे हुक्म चला रही है।
तू नौकरानी नहीं है।
मैं यहाँ की रानी हूँ, रानी।
ओ, तू यहाँ की महारानी है।
और क्या?
मालकन समझने लगी अपने आप को।
ओए, क्या बात करता है? बैठने दीजिए मुझे।
चंपा, तेरा दिमाग तो नहीं खराब होगा?
बोलो क्या बोलना चाहती हो?
हरामजादी
आओ मारो, आओ मारो, आओ मारो।
मैं कहती हूँ अभी भी हाथ रोक लीजिए आप।
क्या करेगी, क्या करेगी हरामखोर?
नहीं,
अब कहे, अब कहे नहीं है?
तेरी ऐसी की तू क्या समझ रखी है अपने आप को? आ? चल कमीनी, मार डालूंगी तुझे।
अरे अरे मोरे महारानी का ना मारो।
अरे तुझे तुझे
और बोले
हरामजादी,
हराम जादी छिनाल कहीं की, भग जा कमीनी कहीं की, निकल जा यहां से, चल यहां से भग।
हरामजादी,
ले, अब का है, अब का है, ले ले आओ।
आपने मार डाली
हाँ
अरे हराम जादी,
मार डालो, मार डालो, मार डालो।
रोड की।
तेरी ऐसी मार डालूंगी कमीनी।
ओए अरे
इधर आ, तेरी नास हो जा चमचा की, इधर आ, चल कमीना।
हरामजादी, तुझे यहाँ नहीं रहना, चल निकल, चल निकल, निकल,
मैं कहती तुझे नहीं रहना यहाँ।
निकाल, हराम खोर।
छिनाराण।
तुम आओ का मारो थी, महू का पहले पारी है।
और इसे तो काट डालूंगी।
अरे मैं तुम्हारा मुनियारत रहना, मैं का को जाने कब काट डालते हो।
मैंने इसे रहने के लिए जगह क्या दी दी, इसलिए तो अपना पूरा महल समझ ली।
कब्जियावे में लागी।
ठीक है, मैं आराम करना चाहती हूँ।
चलो महारानी भले निकाल दे।
ठीक है।
चलो चलो।
चल रही हूँ अब यहाँ से महाराज जी के पास चलती हूँ, उनसे बताऊंगी, इतनी पिटाई कराऊंगी इस हरामजादी छिनाल की। चलती हूँ। आई मोरी अम्मा रे, आई मोरी अम्मा रे, आई मोरी दैया रे, आई मोरी महाराज रे।
चंपा,
हाँ महाराज,
तू रो रही है
हाँ महाराज।
और जा रही हो कहा प्यारी चंपा, बता जा रही हो कहा प्यारी चंपा, बता बहते आंखों से क्यों आपके नीर है? कौन पापी किया और आपकी ये दशा, साफ कह दो भंवर सिंह खड़ा वीर है। कि कौन पापी किया और आपकी ये दशा, साफ कह दो भंवर सिंह खड़ा वीर है। चंपा बता किस अधम ने तेरे पर सितम किया है?
महाराज जी, अब महाराज मैं यहाँ नहीं रहूंगी महाराज,
आखिर बता तो सही, बात क्या है?
मैं जा रही हूँ महाराज। अब बताने ना बताने से क्या फायदा महाराज।
चंपा, यानी तुझे मुझसे बताने से कोई फायदा नहीं है।
हाँ महाराज, कोई फायदा नहीं निकलेगा महाराज, तुम भी उन्हीं की सुनोगे।
चंपा प्यारी, बता तो एक बार, वो है कौन?
महाराज जी
बोल।
अगर उसका नाम बता दूंगी तो क्या कर सकते हैं आप?
उसके साथ वो सलूट करूंगा जो सलूट तेरे साथ उसने किया है।
तो ठीक है महाराज, ये सलूक तुम्हारी महारानी कमला ने की है, महल से निकाल दिया महाराज।
क्या कहा? कमला ने
हाँ महाराज,
तेरे साथ ये सलूट किया है और महल से निकाल दिया।
हाँ महाराज, अब मैं नहीं रहूंगी महाराज यहाँ।
उसकी इतनी बड़ी हिम्मत, चल मेरे साथ, तू नहीं जाएगी, लेकिन आज महारानी इस महल से बाहर जाएगी।
महाराज तभी मैं जा सकती हूँ जब कमला को इस महल से आप बाहर निकाल देंगे।
मेरे साथ चल, जैसा तू कहती है। अगर ऐसा करके नहीं दिखाया तो मैं तुझे अपना मुखड़ा नहीं दिखाऊंगा।
ठीक है महाराज, चलिए
आ मेरे साथ आ।
चलिए चलिए महाराज चलिए। देखा महाराज, देखिए ये बैठी है छिनाल रंडी कहीं की। इतना मारी महाराज मुझे, इतना दर्द हो रहा है महाराज, लगता मिर्चा लगा के मारी सी रंडी।
कमला,
महाराज, दासी को प्रणाम स्वीकारो।
बनी दासी वाली आ गई हरामजादी छिनाल कहीं की कुतिया।
कमला और कमला, बवाल सर पे पाला है किस लिए?
लो महाराज लो, मारिए और मारिए रंडी को,
कमला बवाल सर पे और पाला है किस लिए, पाला है किस लिए? और चंपा को मेरे घर से निकाला है किस लिए?
और मारिए रंडी को। शाबाश मेरे महाराज। अरे कल से मैं 1 लीटर दूध आपके लिए बढ़ा दूंगी।
और कमला को मेरे घर से निकाला है किस लिए? बोल, तूने ऐसा क्यों किया?
हमने बवाल सर पे पाला है इसीलिए,
छिनाल कहीं की कुतिया।
हमने बवाल सर पे पाला है इसलिए, पाला है इसीलिए। और ये बद चलन है घर से काला है इसीलिए।
क्या देखा, बदचलन में हूं।
और ये बदचलन है घर से, काला है इसीलिए।
अरे हरामजादी, मैं बदचलन हूँ? क्यों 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 बदचलन हूँ मैं? कमीनी कहीं की मार डालूंगी हरामजादी को। अरे तेरी नाश हो जाए, बहुत बहुत चापलूसी में जुटा।
स्वामी, ये बदचलन है छिनार है।
अरे तू छिनाल है कमीनी, मुझे छिनाल कह रही है, छिनाल कहीं की हरामजादी।
तूने इसको घर से निकाल दिया कमला, लेकिन मेरी बात सुन कि चंपा घर से हमारे और नहीं जाएगी, बल्कि तुझको महल अब पड़े छोड़ना।
चल निकल बे रंडी, निकल हरामजादी, मुझे निकालने आई थी।
कि चंपा मेरी रहेगी और सदा बनकर अब, बल्कि नाता ही मुझसे पड़े तोड़ना। चंपा मेरे घर के बाहर नहीं जाएगी हरामजादी, तो इस घर से खुद जाएगी।
छिनाल को कहीं की कुतिया।
पाँव पड़ती हूँ सैया मैं आपके, इस कदर से न जुल्मो सितम कीजिए।
ऊपर तो तेरे ऊपर जुल्म नहीं कमीनी, और क्या होगा हरामजादी, छिनाल कहीं की। चल खड़ी हो, खड़ी हो हरामजादी, खड़ी हो, खड़ी हो, निकल निकल जा हरामजादी।
पाँव भारी है सैया,
क्या तेरा पाँव भारी है हरामजादी, पाँव भारी है कमीनी कहीं की। क्या बहाना बनाती है हरामजादी कुतिया कहीं छिनाल।
पाँव भारी है सैया मेरा इस घड़ी, इसलिए महे से निकालो नहीं।
और मारिए हरामजादी को, मारिए। शाबाश मेरे स्वामी, आपके लिए काल 1 लीटर दूध बढ़ जाएगा।
स्वामी, स्वामी, मेरा पाँव भारी है स्वामी।
तूने सुना नहीं,
तू यहां से जाएगी, तुझे घर से बेघर ना कर दिया तो मेरा नाम भंवर सिंह नहीं है।
नहीं महाराज, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, मुझे महल से मत निकालो स्वामी।
तूने सुना नहीं है कि यहां से कह दिए महाराज तुझको जाना पड़ेगा। चल निकल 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 यहां से निकल।
नहीं।
खड़ी हो, खड़ी हो हरामजादी, चल इसे उतार।
कमला, मेरी बात सुन।
चल दिए महारानी बनने, कमीनी कहीं की। ये नौलखा हार भी उतार। बड़ी सुंदर लग रही है रानी रानी।
चंपा, चंपा, ऐसा जुल्म मत
उतार ले सब,
तू भी उतार, उतार इससे, उतरवा इसके सब,
करो।
उतरा रहा।
कमला, मेरी बात सुन।
उतार हरामजादी।
और महल छोड़ कर तुझे को जाना पड़ेगा।
नहीं स्वामी,
चल निकल जाए यहां से कमीनी, दोबारा नहीं दिखाई दे रहे हैं।
कि महल छोड़ कर तुझको जाना पड़ेगा और नहीं मार हंटर की खाना पड़ेगा।
निकलिन जा रणियाऊ, नहीं तुमका मार डाला भी नहीं।
और जाएगी या नहीं?
नहीं स्वामी,
चल निकल कमीनी यहां से, भाग यहां से। चलिए वहां। ए इधर आ, तू किसका कहा करेगा अब, किसका कहा करेगा?
सुन ले, सुन ले, आई वाले।
बोल। बहुत बहुत चापलूसी बता रहा क्यों? इधर आ, देख ये नौलखा हार है, ठीक, ये मेरा हो गया है, और इसे मेरे सूट केस में धरना नहीं हराम जादे, तेरी चमड़ी उड़ा दूंगी, काट डालूंगी, समझ लेना। ले ये सब चीज तेरे माथे है, तुझसे मांगूंगी,
ठीक ठीक
दरबारी, मेरे टुकड़ों पे पलने वाले कुत्ते, तू उस हरामजादी के साथ मेरे जाने मन के साथ इसने
जय महाराज सुन लो,
बोल।
मैं तो नौकर था, आप हमेशा कहते थे कि महारानी जी के ख्याल रखना, मैं इसलिए उनका ख्याल करता था।
तो आज फिर मैं कहता हूं कि आज के बाद चंपा का ख्याल तुझे रखना है।
ठीक ठीक।
मेरा ख्याल रखना पड़ेगा और जो मैं कहूं उसको करना पड़ेगा।
और चाहिए कुछ?
ला ला ला, अब तुम करवाइयो तो तुम्हारा करब
क्या करेगा, क्या करेगा? क्यों काम करेगा?
काम काम
हाँ इस तरह बोल। देख रोता क्यों है?
चंपा, चंपा,
बोलिए महाराज।
रास्ते का रोड़ा जो था साफ हो गया, और हम हैं और तुम हो।
साफ हो गया महाराज। हाँ महाराज। जी महाराज।
एक ही मैं पट्टी लाई ले जा।
क्या कहा हूं, क्या कहा हूं? क्या
ले
सूटकेस में मेरे धर के आना ये हार, उससे मांगूंगी कमीने, नहीं समझ दबा के मार डालूंगी तुझे हरामजादे।
ठीक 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 है ठीक है, मजा तो रखे जा कैले भ्याला तबे ले भ्याला।
सूटकेस में रख के आ। चल, क्या बोल रहा है?
अरे नहीं नहीं अपन गया।
ठीक है, निकल यहां से।
चंपा, तुम महल के अंदर जाओ और मैं सेनापति से पूछूं चंपा महल तैयार हुआ या नहीं।
महाराज बहुत अच्छी बात है मेरे राजा।
जाओ।
और केहू कहे तो दिखा दे सीना फाड़ के, केहू कहे तो दिखा दे सीना फाड़ के, और दाग गहरा मिलल बा कर प्यार में, वो तो दूसरा के डोली में सवार हो गइल, तीर हमरा करे जीवा के पार हो गई। मीठी बतिया बतिया के वो हमसे नहीं लड़वली, हम न जानत रही कुछ वो हमके प्यार सिखवली, हम न जानत रही कुछ वो हमके प्यार सिखवली। जाने का मन गलतिया हमार हो गइल, जाने का मन गलतिया हमार हो गइल, तीर हमरा करे जीवा के पार हो गइल।
ठहरो। दरबारी, दरबारी,
जी महाराज।
तेरी ड्यूटी कहाँ लगाया था मैंने?
महाराज आप गेट के बाहर मेरी ड्यूटी लगाए थे, मैं वहीं ड्यूटी पे खड़ा था।
तो जब गेट के बाहर लगाया था तूने नहीं देखा कि महाराज अंदर है?
महाराज मैंने देखा है।
फिर तूने जब तूने देखा कि महाराज अंदर गए हैं, आवाज देने के बाद भी नहीं सुना मेरी बात।
मालिक, गेट बंद था इसलिए आवाज नहीं सुनाई दी मालिक।
चल कोई बात नहीं, मैं आराम करने जा रहा हूं, तू सेनापति को तत्काल बुलवा।
ठीक है मालिक, आप बैठ जाइए, मैं अवश्य बुला के ला रहा हूँ।
सेनापति,
महाराज।
मैंने जो काम सौंपा था वो काम हुआ या नहीं?
महाराज, तो आपने मुझे चंपा भवन बनवाने का आदेश दिया था।
हाँ सेनापति।
आपके आदेशानुसार मैंने चंपा भवन बनवाया। मैं चंपा भवन 6 बार बनवाया और 6 बार वो गिर गया।
क्या कहा?
इस बार 7वीं बार जब बना, 4 मंजिल के बाद फिर गिर गया।
यानी 6 बार बनवा चुका, फिर भी गिर गया।
हाँ महाराज,
और 7वीं बार बना फिर गिर गया।
तो फिर भी गिर गया। उसके बाद मैं बहुत दूर दूर ज्योतिषों के पास विचार करवाया।
तो क्या हुआ?
ज्योतिषों ने बतलाया जहां पे चंपा भवन बन रहा है, अगर वहां एक बच्चे का बलिदान दिया जाएगा तभी वो चंपा भवन बनेगा।
हाँ, यानी बलिदान उस जगह पर होगा, तब वो चंपा भवन तैयार होगा।
हाँ महाराज, हाँ हाँ महाराज, हाँ
सेनापति, ये काम आसान नहीं है, ऐसा काम करेगा कौन?
करेगा महाराज। मेरी नजर में,
बच्चा मिलेगा कहां?
मेरी नजर में है महाराज, एक तरकीब है।
कहो कौन सी तरकीब है?
तरकीब यह है, जो आपका दोस्त जिगरी सोला सिंह है,
हाँ
वो किस दिन काम आएगा?
सही बोला सेनापति,
आप सोला सिंह को बुलवाइए और उसको एक बच्चे के लिए कहिए, चोर है, डाकू है, कहीं ना कहीं से तुम्हें बच्चा ला करके देगा वो।
सही बात है,
फिर आपका दोस्त है, आपका दोस्त भी है, अगर ऐसे मुसीबत में तुम्हारा साथ नहीं देगा।
सही बात है
सही कहते हो सेनापति। तुम जाओ और मैं सोला सिंह के पास जाता हूं।
ठीक है महाराज, मैं चल रहा हूं।
खुश रहो सेनापति, खुश रहो। दरबारी
महाराज।
तुम दरबार में ड्यूटी दो और मैं अपने दोस्त सोला सिंह के पास जा रहा हूं,
ठीक है महाराज, जैसी आपकी इजाजत।
लेकिन बड़े सतर्की के साथ देना ड्यूटी,
जी महाराज। ठीक है महाराज, जैसा आप कहते हैं वैसा ही होगा।
ठीक है।
ठीक है महाराज, आप जाइए।
लेकिन चलते चलते कहना क्या है, और मैं ना जाऊंगी, और मैं ना जाऊंगी, और अकेले तोरे खेतवा पे ना जाऊंगी।